हेलो दोस्तों, अगर आप Flipkart पे कुछ order kiye ho और आप उसको डिलीट करना चाहते हो, पर दोस्तों आपको कहीं पर भी डिलीट का ऑप्शन नहीं देखने को मिलता है और अगर आप कस्टमर केयर से सपोर्ट लेते हो तो दोस्तों उनका भी कहना यही है कि आपका जो ऑर्डर है वो एक तरह का इनवॉइस है। और दोस्तों आपको ही पता है कि इनवॉइस किसी चीज़ का हो, जैसे कि आप फ़ोन पे पर किसी को पेमेंट करते हो, फ़ोन पे, गूगल पे या किसी पर भी, उसी तरह का अगर इनवॉइस अगर आप कहीं पर भी देखते हो तो आप उसको डिलीट नहीं कर सकते हो। मतलब कि दोस्तों आप गूगल पे या फिर फ़ोन पे का आप जैसे कि किसी को पेमेंट करते हो तो वो आप डिलीट नहीं कर पाते हो, सेम उसी तरह से Flipkart का जो आप order करते हो उसको भी आप डिलीट नहीं कर सकते हो। कस्टमर केयर सपोर्ट से हमें ये करने को मिलता है। पर दोस्तों यहाँ पर हम लोग किस लिए बैठे हुए हैं? दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक ऐसा ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे कि आपका order history total delete हो जाएगा, जो आप चाहोगे सब डिलीट हो जाएगा। बस आपको हमारे इस वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से लेकर अंत तक अच्छी तरह से देखते जाओ, क्योंकि दोस्तों अगर आप हमारे इस वीडियो को देख रहे हो मतलब कि आप कुछ ऐसा order kiye ho जिसको कि आपको Flipkart से डिलीट करना है। तो दोस्तों आप इस वीडियो को बिना स्किप के शुरू से लेकर अंत तक अच्छी तरह से देखते जाओ, तभी दोस्तों आपको सारी सेटिंग अच्छे से समझ में आ जाएगी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं उनके लिए हेल्प कर देता हूं जो मुझसे कमेंट करके पूछते हैं कि जियो और एयरटेल इतना महंगा हो चुका है तो हम सस्ते में उसको कैसे रिचार्ज कर पाए। तो दोस्तों उसके लिए मैंने आपके लिए एक एप्लीकेशन लेकर के आया है। आपको बस क्या कर लेना होगा, आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, आपको इस लिंक से वो एप्लीकेशन को डाउनलोड करके रजिस्टर करना है तो आपको सौ रुपये वहाँ पे बेनिफिट मिल जाने वाला है, जिससे कि आप उसे रिचार्ज करते हो अपने नंबर को। तो दोस्तों साढ़े तीन सौ का रिचार्ज आपको ढाई सौ रुपये में ही मिलेगा। उसके साथ साथ उसमें आपको कमीशन भी मिलेगा और आपको कैशबैक भी मिलेगा। जैसे कि आपको साढ़े तीन सौ का रिचार्ज करते हो तो दोस्तों तो आपको अढ़ाई सौ रुपये पड़ेगा, साथ में कमीशन और कैशबैक को लेकर के वो आपको दो सौ का ही पड़ जाने वाला है। तो I hope आपको ये एप्लीकेशन अच्छा लगेगा, तो आप जल्दी से इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके अपना रिचार्ज कर लो बहुत ही आसानी से। तो दोस्तों आपको सबसे पहले क्या कर लेना होगा, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में Flipkart को ओपन कर लेना होगा। और जैसे आप Flipkart को ओपन करते हो तो दोस्तों यहाँ पे आपको अकाउंट के ऑप्शन पे जाना होगा और उसके बाद आप ऑर्डर लिस्ट में जाओगे तो आपको आपके सामने कुछ इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा, जैसे कि आप लोग देख रहे हो। तो मैंने अपने इस अकाउंट से सिर्फ दो ही order kiye हैं। पहला मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप लोग देखोगे कि ये मेरा जो ऑर्डर है यहाँ पे आपको कहीं पर भी डिलीट करने का ऑप्शन आपको नहीं देखने को मिलता है। अगर हम अपडेट पर भी जाते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपको कहीं पर भी कुछ भी डिलीट करने का ऑप्शन कहीं पर भी नहीं मिलेगा, आप अपने, अपने अंदर भी देख सकते हो। और जैसा कि आपको पता है आपका ऑर्डर एक तरह का इनवॉइस है, तो आप लोग देख सकते हो इनवॉइस डाउनलोड, मतलब कि दोस्तों आप इसको डिलीट नहीं कर सकते हो। पर दोस्तों आपको मैं बताऊं कि आप अपना ऑर्डर को डिलीट कर सकते हो Flipkart से, जिससे कि कोई आपका Flipkart ओपन करेगा तो आपका जो ऑर्डर है वो दोस्तों नहीं दिखेगा। मतलब कि आप उसको डिलीट कर दो परमानेंटली, कभी भी वो आपके ऑर्डर लिस्ट में नहीं आने वाला है। तो दोस्तों आप उसको कैसे करोगे टोटल मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। उससे पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट सेटिंग बता देता हूँ। दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जाके ऑल सेट कर दो। उसके बाद वीडियो के नीचे में आपको लाइक ऑप्शन दिखेगा तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक कर दो। फिर बगल में आपको शेयर का भी ऑप्शन दिखेगा तो आप अपने सारे दोस्तों को शेयर कर दो फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम पर। और साथ ही आपको नीचे में कॉमेंट का सेक्शन दिखेगा तो वहाँ पे एक अच्छा सा कॉमेंट कर दो, नाइस, ऑसम, या फिर आप अपना नाम लिख दो ताकि मैं जान सकूँ कि आप लोग हमारी इस वीडियो को देखे हो। दोस्तों अब हम चलते हैं अपने उस ट्रिक की तरफ। तो आपको क्या कर लेना होगा, सबसे पहले आपको बैक आ जाना होगा अपने Flipkart के होम स्क्रीन पर। फिर दोस्तों आपको क्या कर लेना होगा, आपको यहाँ पे अकाउंट के ऑप्शन पे जाना है। और आपको मैं बता दूं कि मैं Flipkart से बहुत पहले से ही ऑर्डर करते आ रहा हूं, पर यहाँ पे आप लोग देखोगे मेरे ऑर्डर लिस्ट में सिर्फ दो ही यहाँ पे मौजूद है, मेरा बाकी कहाँ गया? मतलब आप लोग देखो नो मोर ऑर्डर्स, मतलब मैंने अपने इसी अकाउंट से बहुत सारा ऑर्डर किया है पर मेरा ऑर्डर लिस्ट यहाँ से खत्म हो चुका है, सिर्फ मेरा दो दिखाई दे रहा है। ये मैंने कैसे किया मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले दोस्तों आपको क्या कर लेना है, आपको अकाउंट के ऑप्शन के अंदर आना है और इसके अंदर थोड़ा सा आपको स्क्रॉल डाउन करना है और नीचे में आपको यहाँ पे दिखेगा एडिट प्रोफाइल। दोस्तों आपको सिंपली एडिट प्रोफाइल के अंदर आना है और एडिट प्रोफाइल के अंदर आपको आना है और इसके अंदर आपको एक ऐसा सेटिंग्स करनी होगी जिससे कि आपका जो अकाउंट का जो ऑर्डर लिस्ट है वो डिलीट हो जाएगा। दोस्तों आपको यहाँ पे डीएक्टिवेट और डिलीट अकाउंट, अगर आप डिलीट अकाउंट करना चाहते हो तो दोस्तों उसमें भी आपको 30 दिन का प्रोसेस लग जाता है। अगर आप आज डिलीट करोगे तो 30 दिन तक आपका अकाउंट जो है कोई ओपन नहीं करना चाहिए, नहीं तो डिलीट नहीं होगा। तो दोस्तों अगर आप जल्दी में अपना ऑर्डर लिस्ट डिलीट करना चाहते हो तो दोस्तों आपको क्या कर लेना होगा, आपको यहाँ पर अपना ईमेल आईडी जो दिख रहा है दोस्तों सिंपली आपको इसके अपडेट पे जाना है और अपडेट पे जा करके आपको इसको चेंज कर देना होगा। मतलब कि दोस्तों मैंने यहाँ पर पहले अपना दूसरा ईमेल यूज करता था, फिर मेरे को अपना जितना भी ऑर्डर लिस्ट था उसको डिलीट करना था तो मैंने यहाँ पर अपना ईमेल आईडी ही चेंज कर दिया। मतलब कि जो इनवॉइस होता है दोस्तों वो आपके फ़ोन नंबर पर सेव होता है या फिर आपके ईमेल आईडी पर सेव होता है। तो दोस्तों अगर आपका ईमेल आईडी पहले से लॉगिन है उसके बाद आप ऑर्डर करते हो तो दोस्तों आपको जो भी इनवॉइस है वो आपका ईमेल पर सेव होगा। अगर आप अपना ईमेल चेंज कर दिए तो दोस्तों डेफिनेटली आपका जितना भी ऑर्डर है सब खत्म। मतलब दोस्तों अगर आप चाहोगे कि अपना एक ऑर्डर डिलीट कर दो, दो ऑर्डर डिलीट कर दो, दोस्तों जैसा कि मैंने आपको दिखाया मेरा ऑर्डर लिस्ट बिल्कुल नहीं था, सिर्फ दो ही था, उसके पहले का मेरा कोई ऑर्डर नहीं दिखा रहा था। मतलब कि दोस्तों आपको जब भी डिलीट होगा तो ए टू जेड जितना भी आपका ऑर्डर है सब डिलीट हो जाएगा। मतलब कि आप अगर ना ईमेल चेंज करते हो तो पहले का आपका जितना भी ऑर्डर है सब खत्म हो जाने वाला है। इसलिए दोस्तों मैं आपको बताऊं, अगर आप अपना सारा ऑर्डर लिस्ट डिलीट करना चाहते हो तभी दोस्तों आप अपना ईमेल आईडी चेंज करना, नहीं तो दोस्तों आप नहीं चेंज करोगे तो आपका एक भी ऑर्डर डिलीट नहीं होगा। तो I hope आपका हमारा ये वीडियो बहुत ही काम का लगा होगा। तो आप हमारे इस वीडियो को जरूर लाइक कर दो, अपने सारे दोस्तों को शेयर कर दो और कमेंट सेक्शन में जरूर बताओ कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा।